बुलु जलाराम बापा नी जै राम नाम मेलिन है देखत सब मेराम ताके पदवंदन करूं जै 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 जलाराम टाके पदवंदन करूं जै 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 जलाराम रुशी चिंतन चैनल यूट्यूब ना माध्यम थी स्री कनु भाई आचार्य लिखित जलाराम दर्शन रजूकरवामा आउचे जेना वक्ता छे स्री दिनेश भाई केट्षकर गायत्री परिवार सर्गासन विश्वने धन्य बनावतू परिवा समाजने राष्ट्रने धन्य बनावतू तेमज पुरा विश्वने धन्यम बनावतू दर्शन शितले स्री जलाराम दर्शन अचुक साबड़सो, परिवार साबड़सो, जीवन धन्य बनावतु दर्शन छे, जलारम बापानु दर्शन, तो आप शवन नम्रविनंती अचुक साबड़सो, आ जलारम दर्शन निहार जो अतु अचुक साबड़सो प्राम नाम मेली नहे देखत सब मेराम ताके पदवंदन करू जै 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 श्री जलाराम प्राम नाम सब कहे ठग ठाकूर और चोर जो नामे लुहानो जलो तर्यो वो नाम कछू और ओम्त्री परमात्माय नमः । श्री गने साय नमः । रिश्यद गुरु भ्यो नामः । आओ पावन जलाराम दर्शन्ना चिंतन माँ जै ये अ पाँच शाना पाँच फुट निकाया ने जे सनगारी ने फरिये छिये अहम खी फरिये किये गुमान खी पर्दू छी, पड़ा साड़ा पाच छो फुटणी खाया, एक दिवस मृत्युना सरण जवानी छे, मातीना डेफामा भेरवाई जवानी छे, पने एटले किदू छे? गुमान तमारू तक शेना, धन जो बन कायम रहे शेना, बक्ति शत कर्मों खुब करूं, वीजू संगाथे साव शेना, प्यजी सीक्र लापनी द्रश्टीने, अंती मक्षणनों वीचार करूं, आभश्म कहेश्टे के जीवों, मृत्युनों जरा, वीचार करूं जो तुरूशित किशी को देख सहज, जो तुरूशित किशी को देख सहज, होता है आकुल व्याकुल है, जिसकी सांसों में पर पीडा, मरती है अपना ताकुल, वह है संकर जो ओरों की वेदना निरत्तर पीता है, उसका हर आशुरा मायन प्रत्यक कर्म ही गीता है, प्रत्यक कर्म ही गीता है, अने एकलेज कि दूस्ते। कर्शु कर्मों जेवा आजे, छलीक्षण माये देखाशे, कोई दाव नहीं चाल सेतारों, नालाच थी शरलल जाशे, हर पड़ उतरेशे, कर्मों नी ए वीडियो नो वीचार करूं, के बापानी वश्म करेशे, के जीवों प्रप्यूम जरा वीचार करूं, कर्मों जारां करतां करतां, इश्वर ने कायम याद करों, मानव सेवाना जूड़ काम करों, जो सहज मार्त के, जो सहज समर्पित जनहित में, होता है इश्वार्प त्याग करके, जिसके बग चलते रहते हैं, दुख दर्द मिटाने घर घर के, वह है ददी की जिसका जीवन, जग हित तप करके हीता है, औरों के हित जो जिता है, औरों के हित जो मरता है, उसका हर आशु रामायन, प्रत्येक कर्म ही जीता है, प्रत्येक कर्म ही जीता है, अद्भूत वात बतागी छे जो सहज समर्पित जनहित में होता है स्वार्थ त्याज करके जिसके पग चलते रहते हैं दुख दर्द मिटाने घर घर के वह है दधीची जिसका जीवन जगहित तप करके बीता है उसका हर आशूरा मायन प्रत्येक कर्म ही गीता है प्रत्येक कर्म ही गीता है आगर बतायू छे जिसका जीवन संघर्ष बनी औरों की गहन समश्या है तम में प्रकास फैलाना ही जिसकी आराज्य तपस्या है जो बुझाता प्यास जन जन की वह पन गट कभी न रोता है वह पन गट कभी न रिता है औरों के हित जो जीता है औरों के हित जो मरता है उसका हर आशू रामायन प्रत्येक कर्म ही गीता है आवरत्य साधुए जारे विरभाई मातानी मांगनी करी त्यारे जलाराम जी एक दू के माराज एमा सू आतों हमारा अहो भाग्य केवाए अमारा धनभाग्य केवाए हमें बढ़ भागी छिए कि आप जिवा साधु पूरुष्नी अमारा थकी सेवा थाए छे कारण आ मातीना सरेर नो खभशुँ छे अंते तो आ बढ़ीन बसम थई जवाणों छे अंते तो ओव हैनी राख थई जवाणी छे सरेर तो मातीनो ठेफु बढ़ीन राख थवानू एवों बोलू जीकनों सहलुँ छेने साधु येकनों वास्ताओमा शरर न थि बारती ये समाज मां गामणा गामणों एक अबन हिंदू पन क्या कोई अकाड मृत्यू कोई नू थाई जाए तो पड़े दुखी आत्मा ने परिवार जनों ने आश्वासनापता बोले छे भाई आशरीर तो माटीनू पिंद छे पंच तत्वनू आबड़ेलू खोड़ियू एक क्यारे जैसे काई नकी नहीं आत्मा तो हजर अमर छे तू रड़े छे सा माटे पन साइब एवाद करवा माज सेलू छे पन देह भाव छूतो बहुँ मुश्केल सत्य तोरलना जीवन माँ पनावीज घटनाईको खत बनेली सत्ती तोरलना गुरू दर पुनमे तोरलने ते आवे छे पुनम निरात्र भजन था तोरलना गुरू महा समर्थ था एक वार हेव बनियू के तोरल आंगना मस्तनान तरवा बेठाच 14 नो दिवसतो भूल्थी खड़केनू बारनो खुलू रही गेलू अचानक थोड़क धको मार्यो और बारनो खुलू तोरलने नजर उचकाई सामे जोयू तो गुरू देवच श्नान करती तोरल गुरूने जोतांज बेबान बुली और दोडी गुरूना चर्णवा पड़ अब जो नजर्ग श्नान करवा भूल लगा ऄख़ालू एवा गुरू देवा रही आचानक थोड़की अने जोयू खड़के बन्द करता भूली गयेला तोरल अने जोयू, तो दर्वा जो खुल्यो, अने दर्वा जातरप जोयू, तो गुरू, तोरल भान भूली, अने एम ने एज अवस्थामा, गुरूना चरणमा पड़ाचे दर्शन करवा पोची गईचे, एवक्ते गुरूनु ध्यान, तोरलना शरीर मा थे गईउ, दिगंबर अ अवस्था मा तोरल ने जोता ए गुरु ये आँख बंद करी दिदी, एमने पग ची तोरल ने धको मारेो औने मुठीव वारी ने भागयाच, खड की बार जेने आपवा लागया, तोरल ने गुरु ना पग नी ठोकर वाजताँ ए भान मा आवी, दोडी ने खड की खड की बं कर क्रोध करी ने बोलिया, तोरल तु नगन सरीरे आमन्या मन मरवा दोडी आवी, गुरु गुशा थी कांपता हाता, त्यारे तोरल ने धीमे थी, गुरु माराज ना चरण मा प्रणाम करता है कहीं, गुरु देव, क्षमाय कर जो, पन मैं आमा खोटू शूक कर्यो, गुर आप दूर करो, आप एमने बजपन थी, शिखवियो छे, के बेटा, तौरल आ शरीर तो माती नो ढगलो छे, उपन माती, तमे पन माती, माती खुली होए के डंकायेली होए, एमा सू फरक, ने माती ने माती हडी, तो एमा कयू पाप लागी गई हो, गुरु देव, उँ कारण के आपने चैतन ने स्वरुपू समझू छो, आत्मा आत्मा ने मडे, तो एमा कयू पाप तक थाई हो गणाये, गुरु देव, तमे जी कहता आता, क्या शरीर तो माती नो पिंड छे, गुरु देव, तमे मने माती नथी समझता, तमे पना शरीर ने रुपाडी गुरु देव, गुरु आसन उपर ती उभा थाई गया, तोरल, तोरल, तु सरीर ने माती समझे छे, तारी भंती अमाप छे, तू तो देह भाव ती पर थाई गई छे, तोरल, तोरल, मुतर माती नथी समझे सक्यो, मारी बूल छे, एतली मारा ग्णानी अधूरुप छे, बेता, अवे आज ती तू मारी गुरु, आम कई गुरुदेव तोरल ना पगमा पड़ी गया, और एज एक्षणे, गुरु तियांती चाली निकड़ा, जया सुधी देह भाव ना ओगणे, त्या सुधी पाचो नहीं आउं, आम कई ने गुरुदेव निकड़ी गया छे, साइब संतों नुए जीवन छे, संतों नुँ आर्ठसों, संती प्रमाले एन तो संत कहिये, एन दासना दास्थाईने रहिये, आउं आपने घणू साम्डियू छे, पड़ा मारा गुरुदेव आचारे स्री राम सरमाजी ये संतनी व्याख्या करिज छे, कि पोताना प्रती कठोर मा कठोर वर्तन राखे, पोताना प्रती कठोर मा कठोर वर्तन राखे, कड़क मा कड़क वलन राखे, और बिजावना प्रती उधार मा उधार वलन राखे, ए संत कहिये, जलाराम जी अवा उच संत कोटी ना आता, अने आ तोरल ना गूरुए तोरल ने खोडा मरमारे लिए गिन्यान आप्यों जिन्दगी बार शरीर ना क्षण भंगूरतानी वातों करी पन तोरल ना रूप जोईने ए पन तोरल ने युवान्स त्री समझे चे जिन्दगी बार शिखामन आपी आ सरीर मातिनू भेठूं छे एक दिव सरडी जवानू छे मातिमा मडी जवानू छे पंच महाभूत नी आकाया पंच महाभूत साथे मडी जवानी छे एम कया करूं औने जारे सरीर मातिनू धेफो समझवानू आवे त्यारे माटिनू डेफों समझवूं ए बने वात्मा बव अंतर छे आ सर्व जगत ब्रह्मर उपछे एम कैनार जगत गुरु संकराचारी जीना जीवनमा पन आवी गटना एक वार्खत गटी गए लीजे त्यों सवारे एक सवारे कासीमा अंधारामा श्नान करवा जता आता त्यारे एक चांडाडनों स्पर्श थाई गयो और जारे चांडाडनों स्पर्श थाई जता संक्राचारे जिबहा गुष्चामा आवी गया छे तेमने चांदाडने कीदु कला खशी जाए छी सावाते रस्ता मा पड़े हो तेहारे पला चांदाडे जवाभ आप जो के जो तमे उमने खशी जवानू कहता हो तो कोईपन रित बराबर न थी जो तमे मने खसी जवानू कहता हो तो आ कोई पन रित बराबर नथी कारण के जो तमे मारा अनमाई जड़ सरीर ने कहता हो तो मारा आने तमारा अनमाई जड़ सरीर मां कोई पन तफावत नथी तमें जो जड अनमय देहे छो तो उपन जड अनमय देहादी छो जड ने जड अडे तो एमां कोई अभडातू न थी देहना चैत्यन्य नने दूर करवानू कहता हो तो ते पन बराबर न थी कारण तमे पन चैत्यन्य माई छो उपन चैत्यन्य माई छो मारी अंदर पन यह जे चैतन्य छे जे तमारी अंदर छे अने चैतन्य अने चैतन्य नुश्पर्षता कोई अभडातू नथी एक चांडा आड साहिब संक्राचारे जी ने सला आपे छे अने संक्राचारे नी आँख खु़ी गई छे अने संक्राचारे जीए ए चांदाडने पोताना गुरु बनाव्या छे। शंत जलाराम जी पत्नीने श्त्री श्वरूपे नहीं, देह श्वरूपे नहीं, आत्मा श्वरूपे जुए छे। पण विर्बाई माता आ वातने केवा स्वरूपे स्विकार छे। आ प्रस्ण हातों। साधु ए मांगनी करी, एटले तो ए उबा थया और आव्या छे पोताना बंडार माता विर्बाई मा ये वक्त रोटला गड़ता हाता। भगत तो मोधू निमानू करी और विर्बाई मा पासे आवी ने बेसी गया छे। कई रिते वात करवी, आवात मारा थी केम ठाए। संकोच मा छे। भगत ने घरिक तो सूज न पड़वी कि कई रिते वात करूं। साधू ये तो पत्नी निमाननी करी चे, पत्नी कने जीब नथी उठलती। अने एटले ये तो एह राम करी अने निशासो नाखी ने बोलता बोलता बैठा चे। विर्भाई माहे पूछू के केम भगत? केम आजे आम करोच? केम आजे तमारू मदू आम निमानू लागेच? सू कोई साधूडा नथी आगया? सू कोई रूपियानो तकादो करेच? भगत ये कईूं? अरे भंटारी एवी कोई वास्त नथी। त्यारे छेशू? बोलो, यो सामड़ो त्यारे अने जलाराम भी बोलया चे, बार एक साधू आवया चे, मैं तेने रोटला खावानू कयूं, परंतु एक खावा उत्ता नथी। ये तो अठकरी ने बेठा चे, मैं बहु कयूं, रोटला नखावा होये तो फरार करो, दूद पियो, छास पिय कई फ्रूटलो, आने कटको बटको लुगणानो जुई तो एपन मांगो, पन ये तो बधिवात्म उँहूं, उँहूंच करियां करेच, उँच हेवटे बव करगरियो, येमने पगेल आगयो, पगमा पड़ी ने बोलयो, बाब, शू ही चाचे तमारी, त्यार हेलने मांग करी, क्यों अवे घरडो थयो चू, मारा थी अलातू नथी, चलातू नथी, उमारी आत्मी सेवा पन करीर सकतो नथी, जैनलीदे मारा थी बजन पन थातो नथी, माते सेवा माते तारी बाइडी आप, आम कई अने येने बंडारी तमारी मांगनी करी चे, शू करबू अवे, जलारमजी पत्नी ने आग्या करता नथी, वुकम करता नथी, पति-पत्नी तो पति-पत्नी करता है सर्व स्रेष्ठ चे पति-पत्नी नो मालिक चे, आवो पनाई या कोई भाव नथी अरे जलाराम जीए जिन्दगी बर विर्भाई माताने बंदारी कईने सम्भोध्याचे बंदारी नुकर्तव्य छे बंदार साचेवान। अने जोड़ितु सिदु सामान काढ़ियाक वान। अई बंदारी विर्भाई माता अने पोते पन, जलाराम पोते पन मात्र टेलिया कि दा छे अमने उतो टेलियो छूरा हमने वेर भाई माता पती नवचे नो साबडी जराय पन सोब राख्या वगर संकोच राख्या वगर एक सण नो पन विचार करया वगर बोली उठ्या छे अरे भगत एमा बिजो विचार सूप करवानों होए आपने तो साथू संतों नी सेवाज करवी छे संत बड़े परमालती सीतल जाके अंग तपन बुझावे और की वो देदे अपना रंग आपने साथू संत नी सेवा करवी छे एमा सूँ आदो छे यह बिचारा जीवनी काया नहालती होई अने यह ना थी हाली चाली से कातू नहोई कोई काम नथे ही सकतू होई अने प्रभु बजन करवा मां जो मानस नी जरूर होई तो रांधी खवडाव मन मने वाँ दोस्नों छे अने तमार याग्निया होई तो हूँ ए साधू साथी जरूर जैस कारके आ काया तो उन्ते पड़ी जवानी छे उन्ते तो आ काया बड़ी ने राख ठईच जवानी छे खाद ठईच जवानी छे अपना यह भागी क्या थी कि आपना साधू संत नी शेवा था है माटे भगत तमे आनन्द ती आपाडियाओ, कोई वाते संकोचिना राखो आमा कोनी प्रसंसा करवी, कोनी महांतानी प्रसंसा करवी आदर्श दांपक्ते जीवन केवू होए जलारम बापाना प्रेरणा माथी जलारम बापाना धीवन माथी प्रेरणा लिदा जीवी छे एतले जलारम दर्शन कईूं छे आ दर्शन आपणाने आत्म साथ थाई जाये तो जीवन दन्य बनी जाये छे तमने मने पूरा परिवारने समाजने राष्ट्रने पूरा विश्वने जयमासी बहुद मने छे यहाँ आधर्स दर्षन जो कोई होए तो ते जलारामनो दर्षन छे विर्भाइबाताना अवा भव्यत्याग नी जलारम भापाना कार्यनी कोनी प्रसंसा करवी बनने आम अधवूत दर्षन बतावियो छे अने एकला माते किदू छे वंधना हो वंधना ओ माली कमने वंधना मा जगतंबाने वंधना मा विर्भाइबाने वंधना वंधना हो वंधना ओ माली कमने वंधना मा कुलु देलीने वंधना मा विर्भाइबाने वंधना माली नीठू नाम छे, माली तुम हान छे, माली तारा जर्णू ममलता, मुझने चारो धाम छे माली नीठू नाम छे, माली तुम हान छे, माली तारा जर्णू ममलता, मुझने चारो धाम छे वंडेना हो वंडेना, मा जगतं बाने वंडेना, मा विरभाई माने वंडेना, मा जन्माताने वंडेना केटली अदूतू उदार धिर्ण dall brothers जागनाम बापा के साध्यatif माहं भांग såब मिलमत धो था तहमें जल्दीची आपएरगो आवा कोनी प्रसंग सा करवी विर्भाई माताना भग्यत्य आग नी के जलानाम बाप्माना धाईवी कार्य नी जलानाम जीर साधू आ साधून विर्भाई माता दानमा आपया चे एम करता है एम केवुप जो ये के पोता ना पती ना दर्म नि जजाने गगन मा फरक्ती राखवामाटे विर्भाई माता आतेज साधू शाचे चाली नि किरा चे आ प्रसंग नजरो नजर निहाड़नार नारन अदा के जमणे जलानम बापानू पुस्थक लख्योचे जे लेखा के जलारम बापानु पूष्टक लख्यूँचे सववाग्य चंद्रजी और आ सववाग्य चंद्रजी यारे विर्पुर्मा आप्रसंग ने नजरो नजर निहाडनार नारन अदा पासे थी रुब्रु मुलाता अत्मा जानियूँचे शू जानियूचे ए प्रमा आने विर्बाई बाए बगत ने हा पारी आउवानू कया पछी माता जी ये रोटला टिपी तावणी मानाख्यों अनरसोडा मसी बार आव्याचे नाई, धोई, कोरा, कपडा, लुग्णा, पेरी, माथो, ओडी, कपाड मा चांदलो करी अने बार आव्याचे अने बगत मे पेला साधूने चरणे पड़े आचे पगे लागया चे ने रोढ़ा कानू थवा आव्यूं त्यारे पेला साधू उतावण करवा लागया बाप अवे मारे जऊंँ छे मने मोडू थाए तेले संक्त जलारामे कयूं विर्बाई ये विर्बाई तमे तैयारतो छोने आपेल वकत जलाराम जी ये विर्बाई ने विर्बाई तरीके संबोधन करियो छे जता जता विर्बाई पति जलाराम जी ने कहे छे बगत बोल्यों चालियों माफ कर जो तमारी सेवा काई नथा ही सकी हो है तो मनमा जराप लाउसों नहीं मारी बदी भूलों ने माफ कर जो त्या अने साधू तरफ आंगली चिंदिने के दू कि अवे अपना माउतर नी सेवा कर जो आज आ यूग मा जारे दिकलो माबाप नी सेवा करवा तक पर सतो न थी परने अपसी माबाप ने पड़ालग करी देचे ए समय अवा गोर कर्यूग मा मात्र साहिब बसो वर्ष पहला नी आवाद छे बसो वर्ष पहला जलाराम बाप आपड़ी वचे आता अने जलाराम साधू तरफ आंगली चिंदिने विर्भाई माने कहे छे बाप आ बाउतर नी सेवा कर जो विर्भाई अने जलाराम जी ना अनक्षेत्र ना शाक्षात अनपूरना हाता इन आ थि तो आफ तरफ चालतू हयतू एवना सत्वारा थी आ अनक्षेत्र खुब सार्व चालतू हयतू अने ए पन जलाराम जी आपड़ी दिधाचे संत जलारम जीनी उच भावनाने साथ मड़ेओ छे विरभाई मानों विरभाई माता शाक्षात त्याग, शमरपन, शेवा और असिम प्रेमनु मुर्ति मंत श्वरूपता केटली तिवर समेदना बतावी छे जलारम बापा जीनी जलारम बापा जीनी तिक्षन समेदना तके शंतों और बद्तों नी समेदना हमेशा खुब तीवर होय चे अने आ समेदनाने जी गायत्री की दी, जगदंबा की दी, राम के विष्णु नी साधना की दी चे गुरु देवाचा रिस्त्री राम श्तरमा जी एक गणी वकत केता बेटा गायत्री गायत्री एक लेश्णु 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 गायत्री समेदना गायत्री नाने करुणाने कोता ना दिल मा नहीं धरियो अनि भोजल बापा तो केता तिलक करता प्रेपन गया जप माडाना नाका गया तीरत फरी फरी थाक्यो चरन तोई नपोचो हरी ने सरन एक मुरखने एवी तेव पत्थर एकला पूजे देव पाली देखी करेश्णान तोई कारण के जे देव माथी जे देवियो माथी करुणा समेंद ना लेवी जोई यह जगेतना उधार माते एतो लिधी न थी साचा संतोने भक्तोनी समेदना खुब तीवर होये छे भक्त जलाराम बापानी समेदना मा विरभाई मानी समेदना पन आटली तीवर होती संत तुकारामनो एक प्रशिद प्रसंग छे एक वार तुकाराम घर मा दाखल थया त्यारे खड़के नो दर्वाजों बंद करवानू भूली गया तेमनी पत्नी आंगनामा काईक अनाज शुकावा मुखेलू अने दर्वाजों खुलो राखे ने सल तुकारम गर्मा आवया खुला दर्वाजा मा थी एक गाया वी उने अनाज खावा लागी तुकारम जीना पत्नी आजो यूं अने धोको लहीन दोड़या गायने मार्वा लाग्या त्या satuकारम चीशो उपाडवा लाग्या अने तमने के मपीडा थाई मैं कई तमने तो मारे आनुची ने तीहारे तुका रामे पो ता ना वासा उपर नू रहलू वस्ट्र दूर करी औने पतनि बताविय। वासा उपर शाक लिना मारना सोडी उठी गएला अने पतनि पणा जोई ना भी बनी गएला मार मार गाय ने अने फिडा तुकाराम ने थाए संत जला रामजी ना जीवन मा पन आवा कितला है प्रसंगो नो जाया चे एक वारेम ना बगतो उपर बावड नू वरक्स पड़िए अने एनी वेदना एना सूडनी वेदना आ जला रामजी न थेई छे वासो आखो चीराई गए हो छे आखो वासो सूजी गए लो छे बक्त जला रामजी सर्व जीवन राम समझी और तेमना प्रते ताजार में बाव अनुभाउता हाता बधानी अंदर रामना दर्शन करता हाता अन जलारम बापा नू जो दिव्य दर्शन होई ने तो ते आज छे मुझ में राम तुझ में राम समाया है कर लो सभी से प्यार जगत में कोई नहीं पराया है एक ही माँ के बच्चे हम सब, एक ही पिता हमारा है, फिर भी ना जाने किस मूरखने लड़ना हमें सिखाया है, जगड़ना हमें सिखाया है। पिडा, विजाना दुखने दर्दनो अनुभव एपोताना स्वयम उपर करता हाता। एवी समेदनानी द्रस्तीने कारने तेवो जिन्दगी बर एमने लोकोनी सेवा करीचे। लोकोनी नहीं, पशु पंखियोनी पन सेवा करीचे। एमनी आ उतकुरुष्ट समेदनाने व्यक करेलूँचे, ए आगर आउशे समेदनाने सत्वारे, ए विबाद आप जरूर शामबढ़ जो, भाग्ये साडी चिये के रुषी चिंतन चैनल विना मुल्ये, निश्कान भावे, आउँ अधभुद जलाराम दर्षन आपनी समक्ष लावी रया चे। अचुक आ चैनलने सर् को चाडवान उप्रहत्न कर जो, एपन एक प्रभुभत्ती जित्थ से।